नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश आज के मुख्य समाचार। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भोपाल में लाडली लक्ष्मी योजना के अंतर्गत प्रदेश की तीन लाख तैंतीस हजार आठ सौ बयालीस लाडली बेटियों के खाते में सिंगल क्लिक के माध्यम से 107 करोड़ सड़सठ लाख की छात्रवृत्ति राशि का अंतरण किया। मध्य प्रदेश सरकार ने अनुकंपा नियुक्तियों को लेकर बड़ा निर्णय किया है। आज CM Shivraj Singh चौहान की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट की बैठक में दिवंगत कर्मचारियों की बेटी को भी अनुकंपा नियुक्ति की हरी झंडी दी गई है। कैबिनेट की बैठक के बाद चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास सारंग ने बताया कि अब तक मध्य प्रदेश में कर्मचारियों की मृत्यु होने पर अनुकंपा नियुक्ति में केवल बेटों को ही अनुकंपा पात्रता होती थी। विवाहित बेटी को इसमें पात्रता नहीं थी, अब बेटों के साथ बेटी को भी होगी। National health mission Madhya Pradesh NHM की 7 फरवरी को होने वाली संविदा स्टाफ नर्स भर्ती परीक्षा का पर्चा लीक हो गया। ग्वालियर पुलिस ने पर्चा लीक मामले में छह संदिग्धों को हिरासत में लिया है। इसके बाद एनएचएम ने परीक्षा निरस्त कर दी है। इसकी पुष्टि एनएचएम मध्य प्रदेश के मुख्य प्रशासकीय अधिकारी के के रावत के आदेश से हुई है। पुलिस ने ग्वालियर के डबरा की होटल से यूपी के इस गैंग को पकड़ा है। पकड़े गए संदिग्ध इलाहाबाद के रहने वाले बताए जा रहे हैं। तुर्की और सीरिया में सोमवार सुबह चार बजे आए भूकंप में मरने वालों की संख्या पाँच हजार हो गई है। हजारों लोग अभी भी लापता हैं। भारत ने भी तुर्की को मदद भेजी है। इंडियन एयरफोर्स का सी सेवेंटीन विमान दो एनडीआरएफ टीमों, डॉक्टरों और राहत सामग्री के साथ वहां पहुंच चुका है। प्रधानमंत्री Narendra Modi जी ने भी तुर्की के हालात पर चिंता जाहिर की। भारतीय नौसेना ने आत्मनिर्भर भारत की दिशा में एक ऐतिहासिक उपलब्धि हासिल की है। सोमवार को नौसेना के पायलटों ने आईएनएस विक्रांत पर एलसीए की लैंडिंग की। इस स्वदेशी लड़ाकू विमान के साथ स्वदेशी विमान वाहक को डिजाइन, विकसित, निर्माण और इसे संचालित करने की भारत की क्षमता को प्रदर्शित करता है। राज्य सरकार टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए बौद्ध वन्यजीव हेरिटेज और इको टूरिज्म विकसित करने जा रही है। इन चार सर्किट को विकसित करने के लिए अगले वित्तीय वर्ष 2023-24 में 400 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। इसका प्रावधान एक या दो मार्च को पेश होने जा रहे राज्य बजट में होगा। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बजट को लेकर आर्थिक क्षेत्र के जाने माने विशेषज्ञों से चर्चा की। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने मंत्रालय में बैठक कर 13 से 15 फरवरी तक इंदौर में होने वाली जी ट्वेंटी कृषि कार्य समूह की पहली बैठक की तैयारियों की समीक्षा की तथा आवश्यक दिशा निर्देश दिए। वरिष्ठ नागरिकों को केंद्र सरकार की तरफ से जल्द ही बड़ा तोहफा मिलने वाला है। रेलवे किराए में वरिष्ठ नागरिकों को जो छूट मिलती थी वह जल्द बहाल हो सकती है। दरअसल कोविड महामारी के दौरान खराब वित्तीय हालत को देखते हुए रेलवे ने तीन श्रेणियों को छोड़कर सभी के किराए में रियायत बंद कर दी थी। इनमें वरिष्ठ नागरिक भी शामिल हैं। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने राज्यसभा में एक लिखित सवाल का जवाब देते हुए कहा कि रेलवे जल्द ही सीनियर सिटीजन को मिलने वाली छूट को बहाल कर सकता है।
मध्य प्रदेश में कड़ाके की ठंड से फिलहाल राहत मिली है। दिन और रात के पारे में बढ़ोतरी हुई है। खंडवा, खरगोन, राजगढ़ और दमोह में दिन का पारा बत्तीस डिग्री के पार पहुंच गया है, जबकि ज़्यादातर शहरों में रात में तापमान 10 डिग्री से ज़्यादा है। मौसम वैज्ञानिकों का कहना है कि 7, 8 और 9 फरवरी को दिन और रात दोनों में ही सर्दी का असर कम रहेगा। 10 फरवरी के बाद ठंड का असर थोड़ा बढ़ेगा। कल दिन भर की प्रमुख खबरों के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुभ रात्रि।